हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत होंगे। गाइस, आज मैं आपके लिए लेकर आए हूँ ट्रेंड में है दुल्हन की ये मेहंदी डिज़ाइन। इस शादी सीजन आप भी करें ट्राई। किसी भी दुल्हन के लिए उसे श्रृंगार में सबसे जरूरी होता ही मेहंदी। दुल्हन की मेहंदी का शादी में अपनी ही खास महत्व है। ये श्रृंगार की या सुहाग की निशानी तो होती ही है, साथ ही शादी की एक खास रस्म भी होती है। शादी से पहले दुल्हन की मेहंदी की रस्म होती है, जिसमें उसकी हथेलियों पर पिया का नाम लिखा जाता है। मेहंदी से जुड़ी कई मान्यताएं हैं, जैसे दुल्हन की हथेली की मेहंदी जितनी रंग लाती है, पति का प्रेम उतना ही गहरा होता है। दुल्हन भी अपने मेहंदी को लेकर काफी उत्साहित होती है। शादी सीजन चल रहा है, ऐसे में कई लड़कियां दुल्हन बनने वाली हैं। अगर आप भी इस शादी सीजन में दुल्हन बनने वाली हैं तो शादी में होने वाले पति के नाम की मेहंदी जरूर रचानी होगी। यहाँ आपको दुल्हन की मेहंदी की TRENDY DESIGN के फोटो दिखाई जा रही है। इन mehendi design को लगाकर आप अपने हाथों को दे सकती हैं खूबसूरती। दुल्हनें अपनी शादी के दिन बेस्ट दिखना चाहती हैं, इसके लिए वे अपने लुक का खास ख्याल भी रखती हैं। मेकअप से लेकर आउटफिट तक सभी चीजें नए से नए डिजाइन की चुनना पसंद करती हैं। वहीं मेहंदी की बात करें तो ये तो हर तीज त्योहार के दिन लगाई जाती है, लेकिन शादी के दिन दुल्हन के लिए मेहंदी का महत्व बाकी सभी दिनों से बिल्कुल अलग मायने रखती है। आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाले न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिले और हमारे कलेक्शन एंड आइडिया को देख सके। TRENDY FASHION ये चैनल अपने व्यूअर एंड सब्सक्राइबर्स के लिए ट्रेंडी एंड ब्यूटीफुल इंफॉर्मेशन के वीडियोस हमेशा पब्लिश करता है। भारतीय समाज में मेहंदी लगाना शुभ माना जाता है। मेहंदी सोलह श्रृंगार में एक है, जिसकी वजह से किसी भी शुभ काम से पहले महिलाएं अपने हाथों में मेहंदी जरूरी लगाती हैं। मेहंदी के बिना किसी भी स्त्री का श्रृंगार अधूरा माना जाता है, इसलिए मेहंदी महिलाओं के लिए काफी महत्वपूर्ण होती है। यही कारण है कि बात चाहे शादी की हो या फिर करवा चौथ जैसे स्पेशल दिन की, महिलाएं अपने हाथों और पैरों में अलग अलग डिजाइन की मेहंदी जरूर लगाती हैं। हालांकि पिछले कुछ समय से मेहंदी के कई सारे ट्रेंड्स मार्केट में आ चुके हैं, जिससे महिलाएं काफ़ी कंफ्यूज हो जाती हैं कि उन्हें कौन सी डिज़ाइन लगवानी है। अगर आप भी हर फंक्शन के लिए मेहंदी का डिफरेंट लुक कैरी करना चाहती हैं तो आपको फुल हैंड के लिए मेहंदी के सिंपल और सोबर डिजाइन्स देखने चाहिए। मेहंदी न सिर्फ आपके हाथों की खूबसूरती बढ़ाएगी बल्कि आपकी डिज़ाइन सबको पसंद भी आएगी। तो आइए जानते हैं कि आपको फुल हैंड के लिए मेहंदी के कौन से डिज़ाइन पसंद आ सकते हैं।